अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है तो ऐसे में कई सारे कमेंट्स आए हैं कि मैम बच्चे को जितनी बार हम मसाज करें क्या उतनी बार क्लीन करना ज़रूरी है, बच्चे की सफाई करना ज़रूरी है या बच्चे को नहलाना ज़रूरी है। तो आप अगर बच्चे को दिन भर में दो बार मसाज करती हैं तो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप दिन भर में दो बार बच्चे को नहलाएंगी। हाँ, ये ज़रूरी है कि आप अगर बच्चे को मसाज कर रही हैं तो उसके बाद बच्चे को थोड़ा सा क्लीन कर दें। अगर आप डेली नहीं नहलाना चाह रही हैं तो आप डेली भी ना नहलाएं, क्योंकि बच्चे को इस सर्दियों के मौसम में डेली नहलाना सही नहीं होता है। जो बच्चे बहुत हेल्दी होते हैं वो उन बच्चों को नुकसान नहीं करता, वरना बहुत सारे बच्चों को डेली नहलाना नुकसान कर जाता है और बच्चे बीमार हो जाते हैं, सर्दी जकड़न से परेशान हो जाते हैं। तो ऐसे में आप क्या करें कि आप एक दो दिन के गैप पे बच्चे को नहला सकती हैं, या अगर आप एक दो दिन के बाद नहीं नहला पा रही हैं, आपको लग रहा है बच्चे को सर्दी हो जाएगी, तो आप जैसे कि दो तीन दिन हो गए तो आप गुनगुने पानी में एक कॉटन की टॉवल को डिप करके निचोड़ लीजिए और जब मसाज कर चुकी है उसके पंद्रह मिनट बाद ये करना है। मसाज करने के पंद्रह मिनट बाद इसी तरह से टॉवल को आप गुनगुने पानी में डिप करके उसको निचोड़ के और बच्चे की पूरी बॉडी को अच्छे से साफ़ कर दीजिए। जो भी ये उंगली के पोर होते हैं या नेक के आगे पीछे वाला एरिया, कान के पीछे वाला एरिया या बच्चे का जो डायपर एरिया होता है, इन सभी जगह को, या यहाँ पे साइड वाला अंडर आर्म्स वाला एरिया होता है, इन सभी जगह को अच्छे से साफ़ कर दीजिए, पूरे शरीर को अच्छे से क्लीन कर दीजिए। ऐसा करने से भी अगर आप दो तीन दिन में नहीं नहला पा रही तो भी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगर आप ये सोच रही हैं कि मैंने सुबह मालिश की या शाम को भी मालिश की तो क्या आप दोनों टाइम क्लीन करना है बच्चे को, तो इसके लिए हाँ आपको क्लीन करना चाहिए, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं कि आप पानी से ही क्लीन करें। अगर आप पानी से क्लीन नहीं कर रही हैं तो एक आप एकदम सॉफ्ट कॉटन का कपड़ा लीजिए और मसाज करने के थोड़ी देर बाद पाँच दस मिनट बाद आप बच्चे को उसी कॉटन के कपड़े से अच्छे से हर जगह को आप पोंछ दीजिए। आप हर जगह का ऑयल, जैसे इस सब जगह पे बहुत ऑयल इकट्ठा होता है तो इस सब जगह पे मैल भी बहुत बनती है, तो जहाँ जहाँ आपको लगे कि ऐसी जगह है वहाँ आप अच्छे से पोंछिए और पूरे शरीर को अच्छे से पोंछिए। ऐसा करने से बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होगी और बच्चे का जो एक्स्ट्रा ऑयल लगा है उसके शरीर पे वो भी साफ़ हो जाएगा। तो ऐसा आप कर सकती हैं और ऐसा आप जब भी बच्चे को मसाज करें तो आप कर सकती हैं। आप चाहें तो जैसे कि आपने सुबह मसाज किया तो आपने इस तरह से क्लीन कर दिया, और अगर आपने शाम को मसाज किया तो आप एक चीज़ कर सकती हैं कि जब आप शाम को मसाज करें तो बच्चे ने जो कपड़े पहले से पहने रखे हैं उसको आप मसाज करने के बाद पहना दीजिए और 10-15 मिनट के बाद जब एक्स्ट्रा ऑयल उन कपड़ों में एब्जॉर्ब हो जाए तो वो कपड़े आप उतार के दूसरे कपड़े पहना दीजिए। आप इस तरह से भी कर सकती हैं कि मॉर्निंग में आप कॉटन के कपड़े से पूरी तरह से क्लीन कर दें और इवनिंग में आप इस तरह से कर दीजिए। और जब ज़्यादा ठंडक पड़ने लगे, अगर आप बच्चे को पूरे कपड़े उतार के पूरी सही से मसाज नहीं कर पा रही हैं क्योंकि ठंडक सर्दी लगने का डर है, तो आप बच्चे का जो लोअर पार्ट है, आप बच्चे का पैजामा उतार के आप सिर्फ पैर को आप खोल के उसकी मसाज अच्छे से कर दें, क्योंकि बच्चे के पैर की मसाज बहुत ज़रूरी होती है। और उसके बाद आप बच्चों के कपड़े थोड़ा ढीले पहनाएं और आप हाथ में तेल लगा के बच्चे के सीने की, बच्चे की छाती की मसाज कर दें और बच्चे को पलट के बच्चे के पीठ पे मसाज कर दें। इस तरह से भी आप मसाज कर सकती हैं जब बहुत ज़्यादा ठंडक पड़ने लगती है। अभी तो हल्की ठंडक है, लेकिन जब ज़्यादा ठंडक पड़ने लगे तो आप इस तरह से मसाज करें और किसी किसी दिन आप पूरी मसाज कर दें। तो ऐसा करने से बच्चे को कोई नुकसान भी नहीं होगा और बच्चे को मसाज के सभी फ़ायदे भी पहुंचेंगे।